Hello everyone, welcome to the channel. आज की इस video में हम जो हमारा कोर्स है environmental education and disaster management course number 303 B.Ed का सेमेस्टर थ्री jammu university का ये सिलेबस का कोर्स है, उसके यूनिट नंबर टू के नोट्स को आज हम डिस्कस करेंगे। Unit number one already uploaded है एंड जो आपका थ्री ज़ीरो वन कोर्स है टीचिंग ऑफ इंग्लिश वो भी ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर किसी ने नहीं देखा है आप प्लेलिस्ट से भी चेक कर सकते हो और आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। बिना डिले के स्टार्ट करते हैं video. सो, सबसे पहले इसमें हमारा टॉपिक था कि एनवायरनमेंट क्या है। तो <clears throat> जैसे कि मैंने आपको बताया है पहले हम इंट्रोडक्शन ज़रूर लिखते हैं। सो, सबसे पहले एनवायरनमेंट क्या है? एनवायरनमेंट है जो कि बहुत सारे इन, एक इंटरकनेक्टेड सिस्टम से बनती है, या फिर आप कह सकते हो एक बहुत सारे इंटरकनेक्टेड सिस्टम्स को हम एनवायरनमेंट कहते हैं। जैसे कि एटमॉस्फेयर हो गया, हाइड्रोस्फेयर हो गया, लिथोस्फेयर हो गया, बायोस्फेयर हो गया। जब ये सारी इंटरकनेक्टेड सिस्टम आपस में मिलके काम करते हैं to sustain a life on the earth, तो उसको हम क्या कहते हैं? एनवायरनमेंट। ठीक है, और ये बहुत इम्पोर्टेंट है प्रोटेक्ट करना और प्रिजर्व करना अपने एनवायरनमेंट को, ताकि हम उसको एज अ प्रेजेंट भी अच्छे से यूज़ कर सकें और हमारी फ्यूचर जनरेशन भी उसको अच्छे से यूज़ कर सके। ठीक है, अब आता है मीनिंग की बारी। तो अगर हम मीनिंग की बात करें तो एक आसान भाषा में एनवायरनमेंट होती है वो सारी नेचुरल चीज़ें जो हमारे आसपास हैं, चाहे वो लिविंग हो चाहे वो नॉन लिविंग हो, वो सारी चीज़ें जिसके साथ हम इंटरेक्ट करते हैं और विद their physical surroundings, जो हमारे आसपास जो जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे वो पानी है, चाहे वो आपके पास चेयर है, चाहे वो टेबल है, कुछ भी ऐसा जो भी आपके सराउंडिंग में अवेलेबल है, even including a non living and living things, वो सारी क्या है, हमारी एनवायरनमेंट का हिस्सा है। ठीक है, तो यहाँ पे एयर भी है जिससे हम सांस लेते हैं, पानी भी है जिसे हम पीते हैं, लैंड भी है जिस पे हम चलते हैं, वो प्लांट भी है, एनिमल भी है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी है, सारी की सारी चीज़ें जो भी इंक्लूड हो रही हैं हमारी सराउंडिंग में वो एनवायरनमेंट है। तो जो एनवायरनमेंट वर्ड था बेसिकली वो डिराइव्ड किया गया था एक फ्रेंच वर्ड से जिसको हम एनवायरर बोलते हैं और इसका मतलब होता है टू सराउंड। ठीक है, अब बारी आती है डेफिनेशन की। ऑथर्स की डेफिनेशन ज़रूर लिख के आनी चाहिए। यहाँ पे मैंने किसी ऑथर का नेम नहीं लिखा है। I recommend कि बहुत सारे जो हमारे फेमस ऑथर्स हैं उनके नाम याद कर लो कोई पाँच दस, और कोई भी नेम लिख के इसके आगे डेफिनेशन लिख के आ जाना। ठीक है, और अगर आपको किसी स्पेसिफिक ऑथर की डेफिनेशन आती है तो बहुत अच्छी बात है। तो अब डेफिनेशन को डिस्कस करते हैं एनवायरनमेंट की। तो एनवायरनमेंट वो सारी चीज़ें हैं, everything that surround us including the air we breathe, water we drink, the land we walk and the climate that make our planet habitable. Okay, वो सारी चीज़ें जो भी हमारे आसपास हैं वो क्या है, एनवायरनमेंट है। Moving toward the next thing, हमारा टॉपिक है कि environmental hazards क्या होते हैं। तो environmental हजार्ड वो <clears throat> कोई भी फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल और इकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं एनवायरनमेंट में जो हार्म करते हैं ह्यूमन हेल्थ को, लिविंग ऑर्गेनिज्म को और नेचुरल वर्ल्ड को। ठीक है, ये हजार्ड्स हैं जैसे कि पोल्यूशन का होना, क्लाइमेट चेंज का होना, बायोडाइवर्सिटी का लॉस हो जाना, नेचुरल डिजास्टर्स का आ जाना, या और भी बहुत सारे जो हमारे फैक्टर्स हैं जो नेगेटिवली इम्पैक्ट करते हैं आपके एनवायरनमेंट को और ह्यूमन को या ह्यूमन हेल्थ को, वो क्या है हमारे environmental hazards. अब हमारे पास डिफरेंट टाइप्स के environmental hazards होते हैं, तो हम कुछ डिस्कस करते हैं, जैसे कि केमिकल हजार्ड जो इंक्लूड करता है वो टॉक्सिन्स या पोल्यूटेंट्स जो एयर, वाटर, सॉइल या फूड में मिल जाते हैं। वो फिजिकल हजार्ड्स जैसे कि radiations, noise pollution, extreme weather events, ठीक है। बायोलॉजिकल हजार्ड्स होती है जैसे इन्फेक्शियस कोई डिसीज हो गई, exposure to harmful bacteria, virus और फंगस हो गई। ओके, इकोलॉजिकल हजार्ड्स हो गए जैसे loss of biodiversity, deforestation, habitat destruction. Climate change है जो राइजिंग करता है सी लेवल को, एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हो जाते हैं और इकोसिस्टम में चेंज आती है। इवन कि हमारे यहाँ पे सोशल और कल्चरल हजार्ड्स होते हैं जैसे कि पॉवर्टी का आ जाना, इनइक्वालिटी का आ जाना, पॉलिटिकल पार्टीज़ की इंस्टेबिलिटी होना, ये भी कहीं ना कहीं हमारे एनवायरनमेंट को और हमारी हेल्थ को इम्पैक्ट करती हैं। And not this thing, even जो टेक्नोलॉजी आप आज यूज़ कर रहे हो वो टेक्नोलॉजी हजार्ड्स भी कहीं ना कहीं आपकी ह्यूमन हेल्थ और एनवायरनमेंट को इम्पैक्ट कर रहे हैं, जैसे कि न्यूक्लियर एक्सीडेंट्स हो गए, ऑयल स्पिल्स हो गई, ठीक है, <clears throat> या फिर जो हम एसीज लगाते हैं, अपना लैपटॉप चलाते हैं, इसकी जो हीटिंग चीज़ें हैं वो भी आपके एनवायरनमेंट को कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट करती हैं। अब क्या कॉज है इस environmental हजार्ड का, तो कैसे हो रहे हैं ये environmental hazards? तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण, जैसे कि इंडस्ट्रियल प्रोसेस में, ट्रांसपोर्टेशन में, अर्बनाइजेशन में, जो भी सारे मेजर कॉजेज़ हैं ये हैं हमारे environmental hazards के। एयर पोल्यूशन का हो जाना, वाटर पोल्यूशन का हो जाना, deforestation का होना, हैबिटेट डिस्ट्रक्शन का होना भी हमारे environmental हजार्ड का कारण है। नेचुरल डिजास्टर आ जाना, earthquake, flood, hurricane, wild फायर्स हो जाना, ये भी हमारे environmental hazards हैं। सॉइल इरोजन हो जाना, लैंडस्लाइड्स हो जाना, हार्मफुल पोल्यूटेंट्स का रिलीज होना, ये भी हमारे कॉज ऑफ environmental hazards हैं। क्लाइमेट चेंज होना by human activity such as a burning of a fossil fuels और global warming के टेम्परेचर का इंक्रीज होना, ग्लेशियर्स का मेल्ट हो जाना, सी लेवल्स का राइज हो जाना, ये सारे भी हमारे environmental hazard का एक कारण है। पॉपुलेशन में ग्रोथ आ जाना, deforestation होना, बायोडाइवर्सिटी का ख़त्म हो जाना, नेचुरल रिसोर्सेज की डिमांड का इंक्रीज हो जाना और हमारे नेचुरल रिसोर्सेज का धीरे धीरे ख़त्म हो जाना, ये भी environmental hazard के causes हैं। रिसोर्सेज की डिप्लेशन हो जाना, वाटर, लैंड, मिनरल्स का किसी पॉइंट पे आके ख़त्म हो जाना environmental hazard है। वाटर डिस्पोजेबल लाइक <clears throat> जैसे containment of a soil, air, water होना, ठीक है, ये एक रीज़न है। केमिकल और पोल्यूटेंट्स का वाटर में मिलना, पेस्टिसाइड्स का मिलना, ठीक है, सॉइल, एयर, वाटर में, न्यूक्लियर एक्सीडेंट्स का हो जाना, न्यूक्लियर चीज़ों का हमारे वाटर, एयर, सॉइल में मिलना, ये सारे नेचुरल हजार्ड के causes हैं, ठीक है। नॉन नेटिव स्पीसीज का ecosystem में आना, डिस्प्लेसमेंट हो जाना नेटिव स्पीसीज का, ठीक है, इकोलॉजिकल बैलेंस का डिस्टर्ब हो जाना, डिस्ट्रक्शन हो जाना, this is the cause of environmental hazard. Lack of environmental और रेगुलेशन री इन्फोर्समेंट, रूल्स रेगुलेशन का फॉलो अप नहीं हो पाना, एनवायरमेंटल की रेगुलेशंस का डिस्ट्रक्शन हो जाना, एक नेचुरल हैबिटेट का ख़त्म हो जाना is cause of a natural hazard. अब बात आती है कि causes भी पता लगे तो effects क्या थे। Effects है कि आपकी हेल्थ इम्पैक्ट हो रही है, आपको न्यूरो रेस्पिरेटरी कैंसर जैसी बड़ी बड़ी बीमारियाँ हो रही हैं, आपकी इकोनॉमिक चीज़ें इम्पैक्ट हो रही हैं, प्रोडक्टिविटी का लॉस हो रहा है, प्रॉपर्टी डैमेज हो रही है, हेल्थ केयर की कॉस्ट इंक्रीज हो रही है, बायोडाइवर्सिटी ख़त्म हो रही है आपकी, ठीक है, ecosystem पर नेगेटिव इम्पैक्ट आ रहा है, एयर पोल्यूशन हो रही हैं, कार्बन डाइऑक्साइड की सैचुरेशंस बढ़ रही हैं, सॉइल्स डिस्ट्रक्शन डिग्रेडेशन हो रही है, सॉइल इरोजन इंक्रीज हो रहा है, न्यूट्रिएंट्स जो सॉइल में होते हैं वो डिप्लीट होते जा रहे हैं, एग्रीकल्चर की जो प्रोडक्टिविटी है वो रिड्यूस हो रही है डे बाय डे, वाटर हमारा कंटेनमेंट हो रहा है, वाटर अनसेफ हो रहा है, हैबिटेट की डिस्ट्रक्शन हो चुकी है, नेचुरल हैबिटेट ख़त्म हो गए हैं, एनिमल स्पीसीज एंडेंजर बनती जा रही हैं या फिर माइग्रेट कर रही हैं एक जगह से दूसरी जगह, क्लाइमेट चेंज हो रही है, ग्रीन हाउस गैसेस निकल रही हैं और ecosystem ख़राब हो रहा है, ह्यूमन सोसाइटी ख़राब हो रही है, कहीं फ्लड आ रहे हैं तो कहीं सूखा पड़ रहा है। सोशल लाइफ भी इम्पैक्ट हो रही है, जैसे कि डिस्प्लेसमेंट हो रही है किसी कम्युनिटीज़ की, सोशल कल्चर हेरिटेज ख़त्म हो रहा है क्योंकि वहाँ पे हमारे रिसोर्सेज ख़त्म हो रहे हैं या फिर कोई चीज़।
कोई एरिया ही ख़त्म हो जाता है बाढ़ के कारण, ठीक है। अब साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट्स पड़ते हैं, जब आपके इन्वायरमेंटल ठीक नहीं है तो कहीं ना कहीं वो आपके हेल्थ को इशू देती है, कहीं आपको ट्रोमा में ले जाती है, एंजाइटी डिप्रेशन का कारण भी बनती है। एंड नॉट इवन दिस, ये हमें ग्लोबली भी इम्पैक्ट कर रही है, हमारा सारा प्लानट इससे पोटेंशियल उसकी कम हो रही है, उसके इम्पैक्ट कर रहे हैं हमारे ओशंस, हमारा एटमॉस्फेयर, हमारा बायोडाइवर्सिटी पूरे ग्लोबल लेवल पे इफेक्ट हो रहा है, ठीक है। अब क्या remedies हैं जिससे हम इन environmental hazards को कम कर सकते हैं? तो पहली रेमेडी ये है कि आप रिड्यूस कर दो कार्बन की एमिशन करना, ठीक है। आप क्लाइमेट चेंज इससे रुकेगा, आप क्या करो, रीन्यूएबल एनर्जी के रिसोर्सेज को यूज़ करो, एनर्जी एफिशिएंट टेक्नोलॉजी का यूज़ करो, ठीक है। वेस्ट रिडक्शन एंड मैनेजमेंट करो, वेस्ट को ना फेंको, डिस्पोजेबल चीज़ों को करो, रीयूज़ करो, नेगेटिव इम्पैक्ट उनका एनवायरनमेंट पे नहीं जाने दो। कंजर्वेशन एंड रिस्टोरेशन, ठीक है, ऑफ नेचुरल हैबिटेट करो ताकि आप बायोडाइवर्सिटी को लॉस नहीं होने दो और माइग्रेशन को रोक सको, ठीक है। सस्टेनेबल एग्रीकल्चर की चीज़ों को करो, क्रॉप रोटेशन करो, पेस्टिसाइड्स को रिड्यूस करो, ठीक है। Next thing is a protection of a water resources. Water resources को प्रोटेक्ट करो, रिवर्स लेक ग्राउंड वाटर को बचाओ, उनको डे बाय डे रिड्यूस नहीं होने दो, उनका इक्वेटिक सिस्टम को अच्छा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करो, एनवायरमेंटल की रेगुलेशंस को फॉलो करो, ठीक है। एजुकेशन एंड अवेयरनेस दो लोगों को एनवायरनमेंट और environmental हैजार्ड के बारे में। इंटरनेशनल कॉरपोरेशंस में जुड़ो, कोलेबोरेट होके towards the environment protection workout करो, ग्रीन टेक्नोलॉजी का यूज़ करो, रिन्यूएबल एनर्जी का यूज़ करो, ग्रीन और इम्पैक्ट रिड्यूस करो, सस्टेनेबल अर्बन प्लानिंग करो, ठीक है। यूज़ करो ग्रीन स्पेसेस का, ट्रांसपोर्टेशन का सस्टेनेबल यूज़ करो। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमारे environmental hazards को कहीं ना कहीं रोक सकती हैं। Moving toward the next point, we have a acid rain. अब acid rain क्या है? तो acid rain एक टाइप ऑफ अ प्रेसिपिटेशन है जब हमारा pH level less than 5.6 है, which is a more acidic than the normal rain. Okay, and uh, the increase in the acidity caused by the presence of the pollutants such as the sulfur dioxide and the nitrogen oxide in the atmosphere make the normal rain as a acid rain. तो अब मीनिंग क्या है? acid rain एक टाइप है प्रेसिपिटेशन की, जैसे कि रेन होना, स्नो होना, फॉग होना, इस जो मोर एसिडिक हो नॉर्मल रेन से due to the presence of the pollutants in the atmosphere. ये पोल्यूटेंट्स हमारे sulphur dioxide and nitrogen oxides होते हैं। ये प्राइमरी रिलीज किए जाते हैं हमारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ के द्वारा, जैसे कि फॉसिल फ्यूल फ्यूल्स का बर्न हो जाना या इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस के कारण। अब क्या कॉज है acid rain के? तो हमने पढ़ा कि फॉसिल फ्यूल को बर्न करना एक बहुत बड़ा कॉज है हमारा acid rain का होना, ठीक है। व्हीकल्स और फैक्ट्रीज में जो हमारे फ्यूल्स बर्न होते हैं उनकी वजह से, जो हमारे फ्लूइड रिलीज हो रहे हैं sulphur dioxide and nitrogen oxide, उसकी वजह से acid rain होती है। अब हमारे इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस जो हो रहे हैं आ, उसकी वजह से हमें acid rain कंट्रीब्यूट कर रही है या acid rain हो रही है। हम जो ट्रांसपोर्ट यूज़ कर रहे हैं जैसे कार, ट्रक, और उसमें से जो हमारे धुआँ निकल रहा है उसकी वजह से acid rain हो रही है। नेचुरल रिसोर्सेज जैसे कि वॉल्केनो की इरप्शन हो जाना, वाइल्ड फायर्स हो जाना, ये भी acid rain का कहीं ना कहीं कारण बन रहा है। एग्रीकल्चर प्रैक्टिस, फर्टिलाइजर्स का यूज़ होना, मैन्योर्स का यूज़ होना कहीं ना कहीं हमारा acid rain का कारण है। फॉरेस्ट फायर्स होना और उसमें से गैसेस का डिफरेंट रिलीज होना acid rain का कारण है। केमिकल्स की मैन्युफैक्चरिंग करना acid rain का कारण है। एटमॉस्फेरिक ट्रांसपोर्ट, ठीक है, पॉल्यूटेंट्स का रिलीज हो जाना एटमॉस्फेयर में और दूर दूर तक डिस्टेंस में फैल जाना, ये भी acid rain का कारण है, ठीक है। अब बात आती है इसके इफ़ेक्ट्स क्या हैं। इफ़ेक्ट्स ये हैं कि ये डैमेज कर देते हैं वेजिटेशन को, ठीक है, ट्रीज़ की लाइफ इफ़ेक्ट होती है, रिड्यूस होती है न्यूट्रिएंट्स को ऑब्जर्व करने की शक्ति, सॉइल एसिडिफिकेशन हो जाता है acid rain के कारण, सॉइल एसिडिफिकेशन कर देती है जिसकी वजह से सॉइल फर्टिलिटी ख़राब हो जाती है। वाटर पोल्यूशन हो जाता है, लेक रिवर का वाटर हार्मफुल हो जाता है एक्वेटिक लाइफ के लिए एज वेल एज आपके पीने के लिए। Next thing is a corrosion, ठीक है, acid rain के कारण हमारी जो चीज़ें हैं उन पर जंग लग जाता है, हमारे मोनूमेंट्स ख़राब हो जाते हैं, ह्यूमन हेल्थ पे इसका असर पड़ता है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होती हैं हमें। इकोनॉमिकली ये हमारे सिस्टम को इम्पैक्ट करती है, रेवेन्यू लॉस होता है, टूरिज्म कम होता चला जाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज हो जाता है और हेल्थ केयर कॉस्ट इंक्रीज होती है। एटमॉस्फेरिक भी इम्पैक्ट पड़ता है, कहीं ना कहीं फोग आ जाती है, हेज आ जाती है, स्मोक आ जाती है, जो quality of air and visibility को इफेक्ट करती है। बायोडाइवर्सिटी का लॉस होता है, habitat of animal and plant कहीं ना कहीं डिक्लाइन होने लगता है, ठीक है। <clears throat> अब कंट्रोल कैसे करना है acid rain को, तो आपको रिड्यूस करनी है इमिशंस को, आपको वो मेथड यूज़ करने हैं जिससे आप कंट्रोल कर सको इमिशंस ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड। आपको पावर प्लांट में से इनको कम करना है, व्हीकल्स में से इनको कम करना है। आपको अल्टरनेटिव एनर्जी रिसोर्सेज का यूज़ करना है, जैसे विंड सिस्टम या सोलर पावर सिस्टम, इनका यूज़ करना है। एनर्जी को कंजर्व करना है, जैसे कि आपको लाइटनिंग का बिल बचाना है, डिमांड ऑन इलेक्ट्रिसिटी पे ही चीज़ को यूज़ करना है, fossil fuel based power point को रिड्यूस करना है। क्लीनर ट्रांसपोर्टेशन, आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स यूज़ करनी है, ठीक है, जो सीएनजी बेस्ड हो उन चीज़ों को यूज़ आउट करना है। कंजर्वेशन ऑफ अ फॉरेस्ट, आपको कंजर्वेट करनी है फॉरेस्ट, अपने नेचुरल हैबिटेट को वहाँ पे कंजर्व करके रखना है। Use of a low sulphur coal, sulphur coal का यूज़ जितना कम हो सके उतना कम करना है। इंटरनेशनल कॉरपोरेशन करनी है, आपस में मिलके कोलैबोरेट होके towards this issue of acid rain workout करना है और डिफरेंट वेज को खोजना है जिससे आप इसको रिड्यूस कर सको। और पब्लिक को एजुकेशन देनी है कि कैसे ये acid rain इंक्रीज़ हो रही है और किस रीज़न से इंक्रीज़ हो रही है, कैसे हम इसको रोक सकते हैं, कौन सी हमारी वो एक्टिविटीज़ हैं अगर हम उनको करना बंद कर दें तो acid rain कम हो जाए, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ozone लेयर depletion. तो ozone लेयर की डिप्लीशन रेफर करती है थिनिंग हो जाना एक ozone लेयर की जो हमारी अर्थ अर्थ एटमॉस्फेयर में है, ठीक है। कहाँ पे होना, particularly in the stratosphere due to the release of a chemical compound such as a chlorofluorocarbon CFC जिसको कहते हैं, and other ozone depleting substance ODS। And ये जो केमिकल्स हैं वो प्राइमरी रिलीज किए जाते हैं थ्रू द ह्यूमन एक्टिविटीज, जैसे कि industrial process and the refrigerants and the aerosols जो आप परफ्यूम्स यूज करते हो उनसे, ठीक है। अब कॉज क्या है इस ozone लेयर depletion के? क्लोरोफ्लोरोकार्बन सबसे बड़ा इसका एक कॉज है, ठीक है। तो ये रिलीज जब होता है एटमॉस्फेयर में तो क्या होता है, ozone लेयर डिप्लीट हो जाती है। हल हेलोन्स, ठीक है, हेलोन्स जो हमारा केमिकल है जो फायर एक्सटिंग्विशर एक्सटिंग्विशर्स में यूज़ किया जाता है वो भी ozone लेयर depletion में कंट्रीब्यूट कर रहा है। नाइट्रोस ऑक्साइड, ये जो हमारे ग्रीन हाउस हैं जो produce by the burning of a fossil fuels and through the agriculture practice, ये भी ozone लेयर depletion में कंट्रीब्यूशन है। Bromine and the chlorine compound का यूज़ करना, ये भी हमारे कहीं ना कहीं ozone लेयर का डिप्लीशन है। वॉल्केनोज का इरप्ट हो जाना ozone लेयर का डिप्लीशन का कारण है। एग्जॉस्ट हो जाना, एग्जॉस्ट जो हमारे जेट इंजन्स में से निकलता है, ठीक है, वो भी कहीं ना कहीं हमारे ozone लेयर depletion का रीज़न है। यूवी रेडिएशंस भी हमारी कहीं ना कहीं ozone लेयर को डिप्लीट करती जा रही हैं। पोलर स्ट्रेटोस्फेयर क्लाउड, ये जो हमारे फॉर्म करते हैं विंटर मंथ्स में पोलर रीजन्स में, ठीक है, वो भी कहीं ना कहीं ozone लेयर का कारण है। global warming का हो जाना, ये भी कहीं ना कहीं एक डिप्लीशन का कारण है ozone लेयर की। ये फ्लड्स आना, वॉल्केनो इरप्ट्स होना, कहीं सूखा पड़ना, मल्टीपल ट्रांसपोर्ट्स का यूज़ करना, सस्टेनेबल एनर्जीज का यूज़ नहीं करना, फॉसिल फ्यूल को बर्न करना, ठीक है, और एक्वेटिक लाइफ को डिस्टर्ब करना, डिफरेंट टाइप्स ऑफ पोल्यूशन होना, ये सब भी हमारे ओजोन लेयर के डिप्लीशन के कॉज हैं कहीं ना कहीं। अब इसके इफ़ेक्ट क्या होते हैं? सबसे पहले आपको स्किन कैंसर हो सकता है इसकी वजह से, आपकी आईज़ में इरिटेशंस हो सकती हैं, हार्मफुल इफ़ेक्ट पड़ सकता है मेराइन लाइफ में, ठीक है, जो हमारे सी लेवल्स के जो लोग एनिमल्स होते हैं उनको डिस्ट्रप्शन हो सकती है हमारे ecosystem की, ठीक है, डिक्लाइन हो सकता है किसी स्पीसीज में, क्लाइमेट चेंज आ सकती है जिसकी वजह से कहीं सूखा पड़ सकता है और कहीं बहुत गर्मी और कहीं बहुत सर्दी सर्दी, क्रॉप की डैमेज हो सकती है यूवी रेज की वजह से, डैमेज हो सकता है हमारा मटेरियल जैसे कि प्लास्टिक, टेक्सटाइल और जो अदर मटेरियल होते हैं जो डायरेक्टली सनलाइट में एक्सपोज हो जाएँगे वो यूवी रेज के कारण ख़राब हो सकते हैं, ठीक है। इकोनॉमिक इम्पैक्ट हो सकता है कि हमारी जब क्रॉप ही वेस्ट हो जाएगी तो इकोनॉमिकली भी बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा। अब आप इसको कंट्रोल कैसे कर सकते हो ओजोन लेयर को? आपको इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स करने हैं, जैसे कि डिफरेंट डिफरेंट प्रोटोकॉल्स बनाने हैं, अल्टरनेटिव टेक्नोलॉजी का यूज़ करना है जिसमें क्लोरोफ्लोरो ना यूज़ होता हो, आपको हाइड्रोक्लोरोकार्बन का यूज़ करना है, रिसाइकल करना है, <clears throat> चीज़ों को रिकवर करना है, प्रॉपर डिस्पोजेबल करना है उन चीज़ों को जो आपको नहीं चाहिए, कंज्यूमर को एजुकेशन देनी है towards the ozone depletion, government के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना है और गवर्नमेंट ने रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने हैं, ठीक है, रिसर्च करना है, मॉनिटर करना है कि कैसे हम इसको और हद तक रोक सकते हैं, ग्लोबली आपको कोऑपरेट करना है towards the control of the ozone layer depletion. आपको कैम अपने क्या कहते हैं ये पोल्यूशंस को रिड्यूस करने की ट्राई करनी है, आपको वेस्टेज नहीं करनी है, ड्रेनेज सिस्टम क्लीन रखने हैं, वाटर पोल्यूशन नहीं होने देना है, एयर पोल्यूशन नहीं होने देना है, मल्टीपल ट्रांसपोर्ट्स का यूज़ नहीं करना है, आपको C N G based transports का यूज़ करना है, नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ करना है। तो ये सारे तरीके हैं इसको कंट्रोल करने के। Next thing is impact of deforestation on the environment. तो deforestation का इम्पैक्ट क्या है एनवायरनमेंट पे? तो अगर किसी को नहीं पता कि deforestation क्या होती है, तो deforestation होती है पेड़ों का, जंगलों का कट जाना, ठीक है, बहुत बड़े लेवल पे, तो उसको हम कहते हैं deforestation होना। तो ये कैसे हमारी एनवायरनमेंट को इम्पैक्ट कर रही है, ये सारे पॉइंट्स आपके पास ऑलरेडी होंगे भी, अगर नहीं है तो आई विल टेल यू. तो सबसे पहली बात तो बायोडाइवर्सिटी लॉस होती है, ठीक है। दूसरी बात है कि क्लाइमेट में चेंज आती है, ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ जाती हैं, फ्लड्स आ जाते हैं, सूखा पड़ जाता है, सॉइल इरोजन हो जाती है, वाटर क्वालिटी ख़राब हो जाती है, ठीक है, फ्लड आ जाते हैं, एयर पोल्यूशन होती है, ट्रीज ख़त्म हो जाते हैं, ऑक्सीजन की कमी होती है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होती हैं, कल्चरल हेरिटेज रिड्यूस होता है, इकोनॉमिकली इन चीज़ का इम्पैक्ट कर पड़ता है, वाइल्ड फायर्स इंक्रीज हो जाती हैं, मेडिकल प्लांट्स जो आपके यूज़ हो रहे थे एज अ मेडिकल प्लांट्स उनकी रिडक्शन हो जाती है। और क्या हो सकता है, हाँ, ऑक्सीजन की कमी होना, स्किन्स प्रॉब्लम होना, ठीक है, आपको रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम होती है, ऑक्सीजन की कमी होती है, जो मटेरियल्स हमें जंगलों से मिलते थे उनमें रिड्यूस रिडक्शन आ जाती है, बारिश नहीं प्रॉपरली आती है, गर्मी बढ़ जाती है, ग्रीन हाउस गैसेस इफेक्ट होती हैं, यूवी रेडिएशन बढ़ जाती हैं, हीट बढ़ जाती है, global warming बढ़ जाती है। तो ये सारी चीज़ें जो एक प्लांट काटने से हो सकती हैं वो सब आप इसमें एक लिख के आ सकते हो। अब next is impact of a global warming on environment. तो global warming क्या है? एक टेम्परेचर का इंक्रीज हो जाना इज अ global warming. तो जब टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो ग्लेशियर्स मेल्ट हो जाते हैं, तो ये global warming का इम्पैक्ट है, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है, सी लेवल राइज हो जाते हैं, तो सी लेवल का राइज हो जाना global warming का इम्पैक्ट है। फ्लड्स आ जाते हैं, फ्लड्स का आ जाना global warming का इम्पैक्ट है। वेदर पैटर्न्स में चेंज होना, स्ट्रोम्स आ जाना global warming का इम्पैक्ट है। ड्रॉट हो जाना, सूखा पड़ना global warming का इम्पैक्ट है। हीट वेव्स का चलना, लू चलना जिसको हम कहते हैं, global warming का इम्पैक्ट है। बायोडाइवर्सिटी का लॉस हो जाना global warming का इम्पैक्ट है। कोरल ब्लीचिंग, ठीक है, आ, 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 जो हमारे इक्वेटिक लाइफ है, मराइन ecosystem है, उसका ख़त्म हो जाना is impact of a global warming. Wild fires का इंक्रीज हो जाना, गर्मी के कारण जंगलों में खुद ब खुद आग लग जाना global warming का इफेक्ट है। वाटर का सूख जाना, क्योंकि पानी की वजह से वाटर उड़ जाएगा और हमारे पानी कम हो जाएगा, इज अ global warming का इफेक्ट। ह्यूमन की हेल्थ पे इम्पैक्ट पड़ना, ठीक है, उनको डिफरेंट टाइप्स की प्रॉब्लम होना is the impact of a global warming. Economic आपकी इम्पैक्ट होगी, ये भी global warming का इम्पैक्ट है। ओशंस की एसिडिफिकेशन हो जाना is a global warming impact. Mitigation और डिस्प्लेसमेंट होना हमारे एनिमल्स की impact of a global warming. Acid rain का आ जाना is global warming impact. Ozone layer depletion होना is a global warming impact, ठीक है। Now moving ahead we have a ecosystem. तो ecosystem क्या है? Ecosystem एक कम्युनिटी है of a living organism. Living organism कौन? जैसे प्लांट, एनिमल्स और micro organism, and their interconnection with the physical environment. अब फिजिकल एनवायरनमेंट कौन? Air, water and soil in which they live, ठीक है। तो ये इंक्लूड करता है हमारा ecosystem वो सारे लिविंग और non living things within a particular area जो आपस में इंटरेक्ट करते हैं। अगर आप एक बॉयल बाउल लो, उसमें आप अपने एनिमल्स या प्लांट रखो, वाटर डालो, एयर तो होगी ही होगी और सॉइल डाल लो, तो वो एक छोटा सा ecosystem बन जाएगा।
Ecosystem is ranges from size from small to a large. ये स्मॉल पॉन्ड भी हो सकता है, बायोमास भी हो सकता है, डेजर्ट, फॉरेस्ट, ओशंस कुछ भी हो सकता है। ये डायनेमिक होते हैं, कॉन्स्टेंटली चेंज होते रहते हैं with the energy and the matter being exchange among the living and the non living components. अब डिफरेंट components क्या होते हैं ecosystem के, तो कंपोनेंट ऑफ ecosystem दो हिस्सों में डिवाइड है। एक बायोटिक होता है जिसको लिविंग कहते हैं और एक abiotic होता है जिसको हम नॉन लिविंग कंपोनेंट कहते हैं। ठीक है, तो <clears throat> इनके अपने अपने डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस होते हैं। abiotic कंपोनेंट जो ecosystem का होता है वो रेफर करता है वो सारी नॉन लिविंग फैक्टर्स जो एक इन्फ्लुएंस कर रहे हैं ecosystem की फंक्शनिंग को या उसके स्ट्रक्चर को। ठीक है, एक ecosystem में जितनी भी नॉन लिविंग थिंग्स हैं वो क्या है, abiotic कंपोनेंट। ठीक है, जैसे कि क्लाइमेट एक लॉन्ग टर्म पैटर्न है ऑफ अ टेम्परेचर। ठीक है, जैसे ह्यूमिडिटी, एयर, विंड का होना, ये क्या है, क्लाइमेट एक abiotic कंपोनेंट है। Geology, rock, soil, different type nutrients का होना कौन है हमारा abiotic कंपोनेंट। टोपोग्राफी का होना, फिजिकल फीचर जैसे माउंटेन, रिवर, लेक्स का हो जाना, वो क्या है हमारा ecosystem में abiotic कंपोनेंट। पानी का होना, availability of a water is a abiotic component of a ecosystem. Soil का होना is a abiotic component and air का होना एंड लाइट होना, ये भी हमारे abiotic कंपोनेंट है। जो abiotic कंपोनेंट है वो इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ and with the living organism in the ecosystem और एक डायनेमिक और कॉम्प्लेक्स सिस्टम को क्रिएट करते हैं। अब हमारे पास होते हैं biotic components भी। biotic components क्या होते हैं, वो कंपोनेंट्स या वो सारी चीज़ें जो ecosystem में होती हैं बट लिविंग होती हैं। Living organism in the ecosystem is referred as a biotic component. अब वो कौन हो सकते हैं, प्रोड्यूसर्स। ठीक है, ऑटोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म जैसे प्लांट होना, एल्गा होना, बैक्टीरियाज होना, कोई फूड का होना, फोटोसिंथेसिस का होना, क्लोरोसिंथेसिस का होना, ये कौन है हमारी abiotic components. Next thing is a consumer, heterotrophic organism होना, जैसे एनिमल्स हो गए, ठीक है, जो अपना फूड कंज्यूम करते हैं अदर ऑर्गेनिज्म और प्रोडक्ट से, वो क्या है हमारे biotic कंपोनेंट। डीकम्पोजर का होना, जैसे बैक्टीरिया और फंगस का होना जो ब्रेक डाउन करते हैं डेड ऑर्गेनिक मैटर को और रिलीज करते हैं न्यूट्रिएंट्स को ecosystem में वापस, वो कौन है, biotic कंपोनेंट। प्रीडेटर्स का होना, ऑर्गेनिज्म जो हंट करते हैं और किल करते हैं अदर ऑर्गेनिज्म को for a food is a biotic component. Preys का होना, वो ऑर्गेनिज्म जो हॉन्टेड किए जाते हैं और किल किए जाते हैं किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के द्वारा as a for their food is known as a biotic component. Herbivorous होना, वो एनिमल्स जो ओनली प्लांट्स या प्लांट प्रोडक्ट खाते हैं उनका होना is a biotic component. Omnivorous animals का होना जो प्लांट और एनिमल्स दोनों खा लेते हैं is a biotic component in ecosystem. ठीक है, तो ये जितने भी बायोटिक सिस्टम्स कंपोनेंट हैं वो इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ और बायोटिक फैक्टर्स के साथ और एक कम्प्लेक्स और इंटरकनेक्टेड वेब बनाते हैं of relationship with the ecosystem. और ये रिलेशनशिप है essential for maintaining the balance and the functioning of a ecosystem. बिना abiotic components के बायोटिक कुछ नहीं है और बिना बायोटिक components के abiotic कंपोनेंट कुछ नहीं है। फोटोसिंथेसिस तभी ही होगी जब हमारे पास सनलाइट वाटर होगा, ठीक है। एनिमल तभी जिंदा रहेगा जब हमारे पास हवा पानी धूप होगी। तो बायोटिक abiotic components का दोनों का होना बहुत ज़रूरी है। सारे जो हमारे नॉन लिविंग हैं वो abiotic के नाम से जाने जाते हैं और बायोटिक हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स या लिविंग थिंग्स जो हमारे इकोसिस्टम में है वो सारी होती है। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया हो। इसी के साथ हमारा यूनिट नंबर टू ईवीएस का या फिर आप कह लो एजुके environmental education and disaster management का कंप्लीट हो गया है। Course number 303 B.Ed semester third Jammu university का ये सिलेबस था यूनिट नंबर टू का। सो, अगर आपको video पसंद आई है video को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। वीडियोस कुछ ऑलरेडी अपलोडेड हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा या आप चैनल पर जाके video देख भी सकते हो। सो बाय बाय एवरीवन, मिलते हैं एक नई video के साथ।